Hello friends, good evening, welcome to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज फिर से आठ तारीख को सितंबर को हियरिंग थी आज जे ओ post code 817 केस की। तो उसमें आज क्या हुआ है, नेक्स्ट डेट मिली है और आगे क्या होगा, उसमें ऑफिस ऑर्डर क्या आए हैं वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं सी डब्ल्यू पी नंबर जो है थ्री एट नाइन फोर जो है, अब जो है स्टेटस देखिए अभी भी इसका पेंडिंग है, ठीक है, यानी कि अभी भी केस जो सुना जा रहा है। और इसकी जो नेक्स्ट हियरिंग है ये नौ तारीख को, यानी कि कल की डली है, नौ नौ की। और आप इसमें ऑर्डर आ गए हैं, देखिए इसमें जो पिछले कल के ऑर्डर थे वो भी अपलोड हो गए हैं और आज के जो ऑर्डर हैं वो भी अपलोड हो गए हैं। तो पहले पिछले कल के ऑर्डर आपको दिखा लेता हूँ मैं, पिछले कल में क्या ऑर्डर्स आए थे, ऑफिस ऑर्डर, ठीक है। देखिए मेन इंपॉर्टेंट यही ऑर्डर ही होते हैं कि आखिर कोर्ट में क्या हुआ, ठीक है। देखिए प्रेजेंट जो है ये वकील जो थे, ठीक है, ये वकीलों के नाम हैं जो कोर्ट में गए थे पिटिशनर की तरफ से, फॉर पिटिशनर की तरफ से ये गए हुए हैं। फिर साथ में जो बी सी नेगी जी हैं, फिर ये उनके हैं अलग अलग एल पी नंबर और सी डब्ल्यू पी नंबर में जो वकील हैं। और मिस्टर अशोक शर्मा जो एडवोकेट हैं, एडवोकेट जनरल हैं, ठीक है, और साथ में बाकी एडवोकेट हैं, ये रिस्पोंडेंट के नंबर से तरफ से हैं। और ये अंकुश दास जी और रीता देवी जी ये भी हैं रिस्पोंडेंट की तरफ के, ये एडवोकेट है, तो इनकी प्रेजेंट लगी है। तो ये सात सितंबर के जो ऑर्डर थे, ठीक है, ये आठ को फिर केस लगा था। देखिए अच्छी बात यह है कि रोज़ हियरिंग हो रही है और ऐसा नहीं है कि सिर्फ डेट्स ही मिल रही हैं, वकील जा रहे हैं। देखिए इसमें एक्चुअली क्या है कि बहुत ज़्यादा केस साथ में मर्ज हैं, ठीक है, सी डब्ल्यू पी बहुत से अंदर मर्ज हैं साथ में, एक इसमें एक ही केस नहीं है, इसमें और भी केस साथ में जो है मर्ज किए हुए हैं, कोलैब किए हुए हैं। तो हर केस के अलग अपना अलग अलग वकील है। देखिए आज की डेट में नौ तारीख को ऑर्डर आए हैं, इसमें भी सेम वही है, ठीक है, जो एडवोकेट है इनकी प्रेजेंट लगी है। देखिए प्रेजेंट का मतलब कि वकील कोर्ट में जा रहे हैं, ऐसा नहीं है कि हवा में डेट जजेस दे दिए जा रहे हैं। ये केस को हार्ड बाय पार्ट जो है सुना जा रहा है, ठीक है, उसको अच्छे से समझा जाएगा। उसके बाद जो है देखिए ये एल पी नंबर दिया है, फिर ये सी डब्ल्यू पी नंबर है। एक्चुअली क्या होता है कि सभी जो हैं जितने भी जो एप्लीकेशंस हैं उन सबको पढ़ना पड़ता है, उसके बाद ही कोई एक डेफिनेट फैसला होगा। आ, तो वैसे कुछ स्टूडेंट के लिए निराशा की बात भी है, आपने डीमोटिवेट नहीं होना है, आ, आप अगले एग्ज़ाम की तैयारी कीजिए, कोर्ट का केस चलता रहेगा ये ऐसे ही, होपफुली ये जल्दी सॉल्व हो जाएगा, क्योंकि इसमें जो है डेली जो है सुनवाई हो रही है। देखिए जब ऑर्डर आएंगे, जो ऑर्डर के लिए फाइल लगेगी तभी पता लगेगा कि नेक्स्ट ऑर्डर क्या आते हैं। तो डीमोटिवेट नहीं होना है, नेक्स्ट एग्ज़ाम की तैयारी कीजिए और ये सारा मामला आप कोर्ट पे छोड़ दीजिए, ठीक है, जल्दी ही सॉल्व हो जाएगा, होप फॉर बेस्ट। और देखिए किसी के साथ इनजस्टिस होने वाला नहीं है, ठीक है।
आठ सौ सत्रह वाले स्टूडेंट्स जो है आपकी पोस्टें आपको ही मिलेंगी और जो आठ सौ पाँच सौ छप्पन उनको वो उनके मिल जाएंगी। अगर देखते हैं अभी कोर्ट ने क्या डिसाइड करना है, ये सारी बातें आप कोर्ट पे छोड़ दीजिए। आपका सिर्फ काम है, स्टूडेंट्स का काम सिर्फ इतना होता है, एग्ज़ाम दो, ठीक है, अच्छे से अपना हंड्रेड परसेंट दो और जो एग्ज़ाम दे दिया उसको भूल जाओ, फिर नेक्स्ट के ऊपर फोकस करो, ठीक है। मोटिवेशन आपने खुद को कैसे करना है, देखिए इस केस में हो सकता है सॉल्व होने में थोड़ा ज़्यादा टाइम लग जाए, मीन वाइल इसके बीच में आपको कोई और भी एग्ज़ाम क्लियर हो सकता है, ठीक है। अभी बहुत से एग्ज़ाम आने हैं, क्लर्क का एग्ज़ाम है, फिर आगे जे ओ आई टी है, पोस्ट कोड नौ सौ तीन का एग्ज़ाम है, ठीक है, फिर टी जी टी का है, ठीक है, फिर उसके बाद अपने एच पी पुलिस में भी आएगी थोड़े दिनों बाद भर्ती, फिर फॉरेस्ट गार्ड का एग्ज़ाम आ रहा है, ठीक है, फॉरेस्ट गार्ड की भर्ती है, फिर अपना एच पी यूनिवर्सिटी में जो जे ओ ई पोस्ट कोड थी उसका भी एग्ज़ाम होगा, ठीक है, और हमारे और भी एग्ज़ाम हैं, जिस जिसने स्टूडेंट ने जो जो एग्ज़ाम भरे हैं तो आप उसकी तैयारी कीजिए। इस पे दिमाग लगाने, इसमें अपना अपने आप को स्ट्रेस में डालने से अच्छा है कि आप नेक्स्ट की तैयारी कीजिए। देखिए इसमें जो होना है वो हो गया, आपने टेस्ट दे दिया हुआ है, कई बच्चों की टाइपिंग होगी है, कईयों की होनी है, जिनकी टाइपिंग होनी है वो रोज़ प्रैक्टिस कर, प्रैक्टिस का मतलब ये नहीं कि आप सारा दिन प्रैक्टिस ही करते रहो, प्रैक्टिस का मतलब है कि आपकी उंगलियां जो है आप चलते नहीं चलते रहना चाहिए। आधा घंटा आप सुबह प्रैक्टिस करो, आधा घंटा आप शाम प्रैक्टिस करो, ठीक है। मतलब ज़्यादा नहीं करनी, इतनी रखनी है कि आपकी फिंगर्स जो है टाइपिंग से आप टच में रहो, जिनकी अभी नहीं हुई है और जिनकी अभी आगे होनी है वो ये ट्रिक अपनाएं, ठीक है। और बाकी तैयारी आप करते रहो एग्ज़ाम की, अभी पंचायत सेक्रेटरी का एग्ज़ाम आएगा, ठीक है, तो डीमोटिवेट नहीं होना है, आप नेक्स्ट एग्ज़ाम की तैयारी करो। इसका भी जल्दी ही कोई कंक्लूसिव कोई एक ऑर्डर आ जाएगा कि जिससे कि है जो है आप डिसाइड कर सको कि केस किस तरफ जाने वाला है, ठीक है। तो घबराना नहीं है। बाकी thanks for watching for video, channel को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। जय हिंद, जय हिमाचल।